हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं रिया राठौड़ एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ UP Exams Wallah यूट्यूब चैनल पर, और ये उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, आप लोग की स्टडी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। आठ बज रहे हैं, हमारा एक बहुत प्यारा सा और एक बहुत छोटा सा सेशन होता है जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा महत्वपूर्ण होता है। आज का हमारा टॉपिक है Padma Awards. हम ये जानते हैं कि भारत का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड जो होता है वो भारत रत्न, लेकिन जब आपसे सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड की बात करेगा Padma Vibhushan, third highest civilian award Padma Bhushan और fourth highest civilian award Padma Shri. तो इन्हीं के ऊपर हम क्या करेंगे, आज डिस्कशन करने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं, शुरुआत करते हैं, शुरुआत करते हैं, क्योंकि आप सब जानते हैं कि पढ़ते और सीखते हम लोग बहुत कुछ है और समय हमारे पास होता है बहुत कम। जब हम भारत रत्न की बात करते हैं और पद्म पुरस्कारों की, भारत रत्न प्लस पद्म पुरस्कार, पद्म पुरस्कार, इनकी शुरुआत कब होती है मैम? 1954 में, 1954 में। इतना हमें क्या रखना है, याद रखना है। चार साल बाद भारत रत्न दिया गया है किनको, तो बिहार के जननायक को। नाम इनका क्या हो जाएगा, कर्पूरी ठाकुर। लास्ट टाइम 2019 में दिया गया था, 19 के बाद 2024 में दिया गया है कर्पूरी ठाकुर को। अब पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर जो है वो ये रहा। इस क्वेश्चन को आप कब, आप लोग पढ़ो, उससे पहले मैं आपको बेसिक बता देती हूँ। जैसे भारत का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड होता है भारत रत्न, भारत रत्न। जब हम सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड की बात करेंगे तो padma vibhushan, padma vibhushan. थर्ड होता है पद्म भूषण, पद्म भूषण, और फोर्थ होता है पद्मश्री, पद्मश्री। 2022 का डेटा यहाँ लिख देते हैं आपके सामने, सॉरी 2023 का। 2023 में ये जो रेशो था वो था सिक्स नाइन नाइन्टी वन का, यानी कि छह लोगों को padma vibhushan दिया गया, नौ लोगों को पद्म भूषण दिया गया, 91 लोगों को padma shri award दिया गया 2023 में। वहीं अगर हम 2024 की बात करते हैं तो टोटल पाँच लोगों को padma vibhushan दिया गया, सत्रह लोगों को पद्म भूषण दिया गया और 110 लोगों को पद्मश्री दिया गया। तो टोटल कितने हो गए मैम? One three two, one thirty two Padma awards, Padma पुरस्कार, पुरस्कार। डेटा कब का हो जाएगा? तो ये डेटा हो जाएगा 2024 का। इतना आपको क्या रखना है, याद रखना है। डन है, शुरू करें? हाँ जी, तो सबसे पहले अगर हम देखने की कोशिश करते हैं कि भारत में पहली बार पद्म पुरस्कार कब दिए गए, मैम 1954 में फर्स्ट टाइम पद्म पुरस्कार दिए गए। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन कह रहा है कितने व्यक्तियों को 2024 में पद्म पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा करी गई है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, स्लो स्लो, और आप आराम से आंसर करिएगा।
क्वेश्चन कह रहा है कि 2024 में कितने व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार देने की घोषणा करी गई है? Ma'am one three two one thirty two, option आपका ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सॉरी क्वेश्चन नहीं, थोड़ी सी डिटेल हम लोग देख लेते हैं। जैसे padma vibhushan है, पद्म भूषण है, padma shri है, ये देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में से एक है। 1954 से हर साल गणतंत्र दिवस के मौके पर इनकी घोषणा करी जाती है। देखो भारत रत्न जो है ये ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी को क्या करा जाता है, दिया जाता है। भारत रत्न, भारत रत्न दिया कब जाएगा? ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी। लेकिन जब हम पद्म पुरस्कार की बात करते हैं तो ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी को ये अनाउंस होते हैं, यानी इतने लोगों को Padma Awards जो हैं वो दिए जाएंगे। हालांकि दिए जाते हैं मार्च अप्रैल में एक फंक्शन आयोजित करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने व्यक्तियों को 2024 में padma vibhushan पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है? padma vibhushan पुरस्कार, तो मैम पांच लोगों को padma vibhushan पुरस्कार दिया गया है। अब ये पांच लोग हैं कौन-कौन? बेटा एक तो वैजयंती माला का नाम याद रखना है आपको, कहाँ से बिलोंग करती हैं? तो मैम बिलोंग करती हैं तमिलनाडु। दूसरे की अगर हम बात करते हैं चिरंजीवी आर्ट, और कहाँ से बिलोंग करेंगे? आंध्र प्रदेश। वेंकैया नायडू है ना, 2017 में भारत के राष्ट्रपति थे, तो वेंकैया नायडू को कौन सा अवार्ड दिया गया है? तो इनको दिया गया है padma vibhushan, है ना, पब्लिक अफेयर्स, अफेयर्स में आंध्र प्रदेश से बिलोंग करते हैं। वहीं अगर हम बिंदेश्वर पाठक की बात करते हैं तो सोशल वर्क से इनका संबंध है और ये कहाँ के हैं? ये बिहार के हो जाएंगे। और लास्ट है पद्म, आ, पद्मा सुब्रमण्यम, आर्ट, और बिलोंग कहाँ से करेंगे? तमिलनाडु से। तो ये पांच पर्सनालिटीज हैं जिनको padma vibhushan अवार्ड से नवाजा गया है। फोटो में आप देख सकते हैं के चिरंजीवी, वैजयंती माला, वेंकैया नायडू, बिंदेश्वर पाठक और पद्म सुब्रमण्यम। बेटा ये जो बिंदेश्वर पाठक है ये वही हैं सुलभ इंटरनेशनल के फाउंडर। आज हम जो देखते हैं ना शौचालय शौचालय शौचालय, वो इन्हीं के प्रयासों की देन है, ठीक है। तो सुलभ इंटरनेशनल के फाउंडर हैं बिंदेश्वर पाठक, बिलोंग करते हैं बिहार से। आगे चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। कितने व्यक्तियों को 2024 में पद्म भूषण पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है? यहाँ पे यूज हुआ है पद्म भूषण। तो मैम कितने लोगों को? वन सेवन सेवनटीन लोगों को। क्या सबके नाम याद रखने हैं? बेटा सबके नाम याद नहीं रखने, बस एक बार तुम लोग पढ़ लेना अपनी जानकारी के लिए। जैसे कुछ नाम हम आपको बताते हैं एक दो, जैसे कि एम फातिमा बीवी, बहुत लंबा अरसा बीत जाने के बाद इनको इस अवार्ड से नवाजा गया है। वहीं अगर हम मिथुन चक्रवर्ती की बात करेंगे, श्री योंग लियोन की बात करते हैं, तो इन सबको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। आप कहेंगे कि मैम ये यहाँ छः से आपने क्यों स्टार्ट किया? बेटा एक से पाँच हम लोगों ने देख लिया padma vibhushan, ठीक है, और छः से लेकर के बाईस तक हम क्या पढ़ेंगे? पद्म भूषण। तो ये पूरी लिस्ट है पद्म भूषण की, एक बार आप इसको पढ़ लीजिएगा। 2024 पद्मश्री पुरस्कारों से कितने व्यक्तियों को सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है? padma shri award, कितने पद्मश्री होंगे? मैम वन वन टेन हो जाएंगे पद्मश्री, ऑप्शन हमारा सी। सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज फातिमा बीवी को निम्नलिखित में से कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो अगर हम फातिमा बीवी की बात करेंगे तो फातिमा बीवी को कौन सा अवार्ड मिला है? तो आप क्या कहते हैं कि मैम पद्म भूषण अवार्ड इनको मिला है फातिमा बीवी को, ऑप्शन ए बिल्कुल ठीक है। हाल ही में पद्मश्री से सम्मानित पार्वती बरुआ ये किस क्षेत्र से संबंधित है? तो padma shri award से सम्मानित किया गया है पार्वती बरुआ को, ये सामाजिक गतिविधि से यानी सोशल एक्टिविटी से संबंधित हो जाएंगी। जोशना चिनप्पा किस खेल से संबंधित है? रोहन बोपन्ना और जोशना चिनप्पा सहित चार और प्लेयर्स हैं, चार और स्पोर्ट्स पर्सन हैं जिनको इस अवार्ड से नवाजा गया है। तो ये कौन से इससे संबंधित हो जाएंगे? स्क्वैश से संबंधित हो जाएंगे। रोहन बोपन्ना, जोशना चिनप्पा सहित छह खिलाड़ियों को मिलेगा पद्मश्री। 2024 में इनको क्या दिया गया है? पद्मश्री। पद्मश्री इतना ध्यान रखना है, है ना। रोहन बोपन्ना, जोशना चिनप्पा सहित छह खिलाड़ियों को मिलेगा पद्मश्री। उदय देशपांडे, पूर्णिमा महतो, गौरव खन्ना, सत्येंद्र सिंह लोहिया और हरबिंदर सिंह। नेक्स्ट देखिएगा, ये है रोहन बोपन्ना। हाल ही में पद्मश्री से सम्मानित जोगेश्वर यादव ये किस राज्यों से संबंधित है? तो अगर हम जोगेश्वर यादव की बात करेंगे मैम ये हो जाते हैं कहाँ से? छत्तीसगढ़ से, ऑप्शन ए बिल्कुल ठीक है। निम्नलिखित में से किसे जैविक खेती के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया है? तो बात अगर जैविक खेती की करते हैं तो नाम किनका सामने आएगा? के चेल्लमल, है ना, के चेल्लमल। एम वेंकैया नायडू किस वर्ष भारत के उपराष्ट्रपति बने हैं? तो एम वेंकैया नायडू अगर हम बात करते हैं कि ये कब भारत के उपराष्ट्रपति बने थे तो ma'am 2017 M Venkaiah Naidu. Next question है, भारतीय संस्कृति नृत्य भरतनाट्यम के लिए 2024 में किसे पद्म विभूषण से सम्मानित किया जाएगा? नाम इनका याद रखिएगा, क्लासिकल डांस है भरतनाट्यम। अब भरतनाट्यम कहाँ का है ये कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके मेरे को बता देना। तो भारतीय सांस्कृतिक नृत्य भरतनाट्यम के लिए 2024 में किसे पद्म विभूषण से सम्मानित किया जाएगा? पद्मा सुब्रमण्यम, ऑप्शन आपका बी बिल्कुल ठीक है। निम्नलिखित में से किसे मरणोपरांत 2024 में पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया जाएगा? तो बिंदेश्वर पाठक, ऑप्शन आपका बी बिल्कुल ठीक है। मरणोपरांत ना, तो मरणोपरांत पूछा है इन्होंने बेटा, तो मरणोपरांत बिंदेश्वर पाठक, ऑप्शन आपका बी बिल्कुल ठीक है, है ना, बिंदेश्वर पाठक। पद्म भूषण से सम्मानित योंग लियो ये किस देश के हैं? तो बेटा जी ये हो जाते हैं ताइवान के, यानी कि याद रखिएगा कि ताइवान की टेक्नोलॉजी कंपनी है फॉक्सकॉन, उसके सीईओ हैं, इनका नाम क्या हो जाएगा? योंग लियोन, ताइवान। कौन सी फिल्म के लिए मिथुन चक्रवर्ती को राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा?
मिथुन चक्रवर्ती। अब ये जो मिथुन चक्रवर्ती है, इनकी मूवी का नाम क्या हो जाएगा? मृगया, यानी इनकी पहली फ़िल्म थी, ऑप्शन आपका भी बिल्कुल ठीक है। 1976 में प्रदर्शित फ़िल्म मृगया बतौर अभिनेता मिथुन चक्रवर्ती के करियर की पहली फ़िल्म थी। फ़िल्म में उन्होंने एक ऐसे संथाली युवक मृगया की भूमिका निभाई जो अंग्रेज़ी हुकूमत द्वारा अपनी पत्नी के यौन शोषण के विरुद्ध आवाज़ उठाता है। फ़िल्म में उन्हें दमदार अभिनय के साथ सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। 2024 में पद्म भूषण से सम्मानित राम नायक किस प्रदेश के जो हैं गवर्नर रह चुके हैं? तो अगर हम राम नाईक की बात करेंगे, उत्तर प्रदेश के ये गवर्नर रह चुके हैं, इन्हीं के टाइम पर ओडीओपी आता है, है ना, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, बात है 2018 की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, शिवम पासवान और शांति पासवान को किस क्षेत्र में योगदान के लिए पद्मश्री 2024 से सम्मानित किया गया है? लोक चित्रकला यानी फोक पेंटिंग, बिहार की पेंटिंग है ना, मधुबनी पेंटिंग, उसके लिए ध्यान रखेंगे। मधुबनी के दंपत्ति शिवम पासवान और शांति देवी को मिला पद्मश्री पुरस्कार, गोदना कला को इन्होंने जो है वो नया जीवन दिया। निम्नलिखित में से किसे पत्रकारिता के लिए पद्म भूषण दिया गया? तो अगर हम पत्रकारिता की बात करेंगे, कुंदन व्यास का नाम भी आपको क्या रखना है, ध्यान रखना है। तो आज के सेशन को हम लोग क्या करते हैं, यहीं तक रखते हैं। बाकी मुलाकात करते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। बाकी कमेंट सेशन में जरूर कमेंट करना कि भरतनाट्यम जो है ये कहाँ का क्लासिकल डांस है। मुलाकात करते हैं अगले सेशन में। Thank you so much, bye bye, best of luck.